Hello students, welcome to today's class. So today in this video we are going to discuss some more topic of chapter 14 which is understanding sorting. और इस चैप्टर का पार्ट टू है। इससे पहले मैं पार्ट वन बना चुका हूँ जिसमें कि मैंने बबल सॉर्ट टेक्निक को एक्सप्लेन करा था। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक मैं यहाँ पे आई बटन में दे दे रहा हूँ, आप लोग उसको चेक कर लेना। तो लास्ट वीडियो को हमने यहाँ पे एंड करा था, हम डिस्कस करने वाले थे Insertion Sort टेक्निक को। तो चलिए डिस्कस करते हैं Insertion Sort टेक्निक को कि ये टेक्निक किस तरीके से वर्क करती है। तो देखिए Insertion Sort जो है वो काफ़ी सिंपल सॉर्टिंग एल्गोरिथम है। ये एल्गोरिथम जो है बिल्कुल उसी तरीके से वर्क करता है जिस तरीके से आप प्लेइंग कार्ड को सॉर्ट करते हैं। अगर आपको प्लेइंग कार्ड की सॉर्टिंग टेक्निक समझ में नहीं आ रही है तो मैं यहाँ पर रियल लाइफ एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए क्लास में आपके क्लास टीचर ने आपको कॉपीज दी पूरे क्लास की और बोला इनको रोल नंबर वाइज जो है सॉर्टिंग ऑर्डर में लगा दो, मतलब रोल नंबर वाइज अरेंज कर दो। अब आप उन कॉपीज को अरेंज करने के लिए क्या करेंगे, आप सबसे पहले चेक करेंगे रोल नंबर वन को। जैसे आपको रोल नंबर वन मिलेगा आप उसको सबसे फर्स्ट पोजीशन पे लगा देंगे। इसके बाद में आप फाइंड करेंगे रोल नंबर टू को। रोल नंबर टू जैसे आपको मिलेगा आप उसको रोल नंबर वन के बाद लगा देंगे। इसके बाद रोल नंबर थ्री को चेक करेंगे, रोल नंबर थ्री जहाँ पे भी मिलेगा उसको उठाएंगे वहाँ से और रोल नंबर टू के बाद में प्लेस कर देंगे। इसी तरीके से वन बाय वन करके आप सारी कॉपीज को शॉर्ट करते जाएंगे, मतलब जो भी आपको कॉपी मिलेगी आप उसको उसकी करेक्ट पोजीशन पे लगा देंगे। तो इसी तरीके से हमारी Insertion Sort टेक्निक वर्क करती है। यहाँ पे देखिए क्या होता है, जो भी आपकी लिस्ट है जिसको कि आप सॉर्ट करने वाले हैं वो वर्चुअली क्या होती है, दो पार्ट में डिवाइडेड हो जाती है। एक होता है सॉर्टेड पार्ट और दूसरा होता है अनसॉर्टेड पार्ट। तो अनसॉर्टेड वाले पार्ट में हम एक एक करके वैल्यू को चेक करते हैं और कोई भी वैल्यू हमें ऐसी मिलती है जो कि प्रॉपर प्लेस पे नहीं है तो उसको हम वहां से उठा के उसकी करेक्ट पोजीशन पे प्लेस कर देते हैं। इसी तरीके से वन बाय वन करके सारे एलिमेंट को सॉर्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से सॉर्ट करने की जो टेक्निक होती है उसको हम बोलते हैं Insertion Sort. इसको और अच्छे से ग्राफिकली समझते हैं। देखिए यहाँ पे समझते हैं, ध्यान से समझिएगा इस टेक्निक को। देखिए यहाँ पे मान लीजिए ये लिस्ट हमारे पास में, इसको हमें सॉर्ट करना है with the help of insertion sort. तो पहले यहाँ पे इस लिस्ट के इंडेक्स मेंशन कर देता हूँ मैं। ये रहेगा हमारा जीरो, ये रहेगा वन, ये रहेगा टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। इस तरीके से टोटल हमारे सिक्स एलिमेंट यहाँ पे हैं। अब इसको हमें करना है शॉर्ट। तो किस तरीके से शॉर्ट करेंगे, देखिए यहाँ पे शॉर्ट करते टाइम जो है हम फर्स्ट वाले एलिमेंट को मान के चलते हैं कि हमारा शॉर्टेड है, मतलब इस एलिमेंट को हम मान लेंगे कि ये शॉर्टेड ऑर्डर में है। इसके बाद में ये इतना पार्ट हमारा डिवाइड हो जाएगा, ये हो गया शॉर्टेड पार्ट और ये हो गया अनसॉर्टेड पार्ट। तो अनसॉर्टेड वाले पार्ट में से हम चेक करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट वैल्यू को, फर्स्ट वैल्यू हमने चेक करी ये प्रॉपर ऑर्डर में है या नहीं है, तो नहीं है। तो इसको क्या करेंगे, यहाँ से हटाएंगे और यहाँ पे इसको प्लेस कर देंगे। यहाँ पे जो हमारी लिस्ट इस तरीके से बन जाएगी। अब जो है इस लिस्ट में सॉर्टेड पार्ट कितना बन चुका है, इतना हमारा सॉर्टेड पार्ट हो गया है। तो लिस्ट के दो पार्ट हो जाएंगे, ये हो गया सॉर्टेड पार्ट और ये हो गया अनसॉर्टेड पार्ट।
तो यहाँ से हम अगेन इस अनसॉर्टेड वाले पार्ट में वैल्यू को चेक करेंगे वन बाय वन। तो चेक करेंगे 14 को कि ये प्रॉपर प्लेस पे है या नहीं है, तो प्रॉपर प्लेस पे नहीं है, ये आना चाहिए आपका 12 के बाद में। तो यहाँ पे हम कर देंगे 14 को प्लेस 15 से, 15 चला जाएगा यहाँ पे और 14 आ जाएगा यहाँ पे। इस तरीके से शॉर्ट हो जाएंगे, हमारे जो एलिमेंट है वो यहाँ पे इस तरीके से आ जाएंगे। इसके बाद में देखिए हमारा सॉर्टेड पार्ट जो है यहाँ तक हो चुका है, मतलब हमने मान लिया कि इतनी लिस्ट हमारी शॉर्ट हो चुकी है। यहाँ पे हम मान रहे हैं इतना जो है हमारी लिस्ट अनसॉर्टेड है। अब इस अनसॉर्टेड पार्ट में हम चेक करेंगे यहाँ पे वन बाय वन एलिमेंट को कि प्रॉपर ऑर्डर में है या नहीं है। तो यहाँ से चेक करेंगे 16 को कि प्रॉपर ऑर्डर में है या नहीं है, तो 16 जो है वो हमारा प्रॉपर ऑर्डर में है, तो इसीलिए 16 हमारा जो है वो ऐसे ही रहेगा, कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं होगा। इसके बाद में चेक करेंगे 11 को, क्योंकि देखिए यहाँ तक जो हमारा सॉर्टेड पार्ट बन चुका है, ये जो दो एलिमेंट है वो अनसॉर्टेड पार्ट में रहे हैं, तो यहाँ पे अनसॉर्टेड वाले पार्ट से ही हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे चेक कर रहे हैं हम 11 को कि ये प्रॉपर प्लेस पे है या नहीं है, तो ये प्रॉपर प्लेस पे नहीं है। अब ये प्रॉपर प्लेस पे नहीं है, इसे कहाँ होना चाहिए, 12 से पहले। तो जैसे ही यहाँ पे हमें 11 मिला, इसे हम प्लेस कर देंगे सबसे स्टार्टिंग में, यहाँ पे इसे रख देंगे 12 से पहले, क्योंकि ये जो एलिमेंट है वो सबसे छोटा है, इसको सबसे पहले आना चाहिए। तो इसको इंसर्ट कर देंगे हम यहाँ पे। तो हमारी जो लिस्ट है वो किस तरीके से बनेगी, इस तरीके से हमारी लिस्ट बन जाएगी। इसके बाद में हम चेक करेंगे 13 को, क्योंकि जो हमारा सॉर्टेड पार्ट है वो यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है, अनसॉर्टेड पार्ट में ओनली 13 बचा है। तो 13 को चेक करेंगे, 13 सॉर्टेड ऑर्डर में है या नहीं है, तो नहीं है। इसको कहाँ होना चाहिए, इसको होना चाहिए यहाँ पे, तो डायरेक्टली इसको प्लेस कर देंगे 12 के बाद में, यहाँ पे प्लेस कर देंगे। तो जो हमारी लिस्ट है वो इस, इस तरीके से हमारी आ जाएगी। अब इस लिस्ट को आप देखिए, यहाँ पे ये जो पूरी लिस्ट है वो हमारी शॉर्ट हो चुकी है। देखिए 11, 12, 13, 14, 15, 16 जो एलिमेंट है सॉर्टेड ऑर्डर में आ गए हैं। तो इस तरीके से जब हम किसी सीक्वेंस को शॉर्ट करते हैं तो इसको बोलते हैं Insertion sort. I hope आपको ये टेक्निक भी समझ में आ रही होगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके प्रोग्राम की, कि अगर हमें Insertion sort की हेल्प से किसी लिस्ट को शॉर्ट करना है तो हम उसका प्रोग्राम किस तरीके से लिखेंगे। देखिए यहाँ पे देखते हैं, देखिए ये रहा प्रोग्राम। तो इस प्रोग्राम को समझाता हूँ किस तरीके से यहाँ पे कोडिंग करी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास में एक लिस्ट वन के नाम से एक लिस्ट है जिसके अंदर कुछ एलिमेंट हैं जो कि अनसॉर्टेड ऑर्डर में है। अब मैं चाहता हूँ इस लिस्ट को शॉर्ट करना यूजिंग Insertion sort टेक्निक। तो किस तरीके से करूंगा देखिए, सबसे पहले मैंने क्या करा है, यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट दे दिया है और यहाँ पे दे दिया है लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग और फिर लिस्ट वन को प्रिंट कर दिया है। तो इससे क्या होगा, सिंपली ये मैसेज आ जाएगा और लिस्ट वन जो है वो हमारी प्रिंट हो जाएगी, जो एलिमेंट है उसके वो इस तरीके से ही आ जाएंगे अनसॉर्टेड ऑर्डर में, जिससे कि हमें पता चल सके कि हमारी सॉर्टिंग से पहले लिस्ट क्या है। इसलिए मैंने ये स्टेटमेंट यहाँ पे डाल दिया है। अब देखिए इसके बाद में मैंने यहाँ पे क्या करा है, एक वेरिएबल लिया है और इसमें स्टोर की है लेंथ किसकी, लिस्ट वन की। जो लिस्ट है इसकी लेंथ को मैंने इसमें स्टोर कर लिया है। तो एन वेरिएबल में क्या लेंथ आएगी, देखिए लेंथ को काउंट कर लेते हैं, 1 2 3 four five six seven. तो जो एन वेरिएबल है यहाँ पे मेरे पास में उसमें स्टोर हो जाएगा सेवन। मतलब क्या हुआ, जो लिस्ट वन है उसकी लेंथ है सेवन, तो एन वेरिएबल में आ गया हमारे पास सेवन। अब यहाँ पे मैंने फॉर लूप लगाया है और यहाँ पे बोला है मैंने for I in range one comma N. तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो लूप है हमारा वो कितनी टाइम चलेगा, ये चलेगा वन कॉमा सेवन। एन की वैल्यू सेवन है तो ये चलेगा टोटल सिक्स टाइम, क्योंकि यहाँ पे अपर लिमिट को इंक्लूड नहीं करता तो वन से सिक्स तक चलेगा, मतलब टोटल सिक्स टाइम ये लूप चलेगा। अब इस लूप के अंदर देखिए मैंने क्या कोड डाला है। यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया है टेम्प के नेम से और यहाँ पे इक्वल करके मैंने बोला है लिस्ट वन आई। मतलब क्या है, जो लिस्ट वन का आई इंडेक्स है, मतलब आई की वैल्यू क्या होगी जब ये फर्स्ट टाइम लूप चलेगा, जो फॉर लूप है हमारा जब फर्स्ट टाइम चलेगा तो आई की वैल्यू होगी वन, क्योंकि यहाँ से देखिए स्टार्टिंग हो रही है वन से, तो आई के पास में जाएगा वन, आई इक्वल हो गया वन, यहाँ लिख देता हूँ इस तरीके से वन, तो आई की वैल्यू वन हो गई है। तो यहाँ पे भी जो लिस्ट वन में आई लिखा हुआ है यहाँ पे भी वन आ जाएगा। तो इसका मतलब हुआ लिस्ट वन का वन इंडेक्स, मतलब क्या हुआ ये वाला इंडेक्स, ये हो गया हमारा वन इंडेक्स। जो फोर है वो कहाँ चला जाएगा, टेम्प में, क्योंकि यहाँ पे बोला है लिस्ट वन आई इंडेक्स। तो लिस्ट वन के आई इंडेक्स मतलब वन इंडेक्स में जो वैल्यू है वो कहाँ चली जाएगी, टेम्प के पास में। तो टेम्प के पास में जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी फोर। यहाँ पे मैं इस तरीके से टी इक्वल फोर लिख दे रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे एक वेरिएबल लिया है जे के नाम से और यहाँ पे मैंने बोला है J equal I minus one. तो मतलब क्या है, जे के अंदर क्या जाएगा, जे के अंदर जाएगा जीरो, जे इक्वल हो जाएगा जीरो। क्यों होगा जीरो, क्योंकि आई की वैल्यू है देखिए वन, आई इक्वल है वन, तो वन माइनस वन करा तो हो गया जीरो, तो यहाँ पे जे की वैल्यू हो जाएगी जीरो। अब देखिए यहाँ पे मैंने वाइल लूप लगाया है और वाइल लूप में मैंने कंडीशन क्या दी है कि लूप आपका तब चले जबकि जे जो है उसकी वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल जीरो हो। एंड यहाँ पे देखिए एंड ऑपरेटर लगाया है तो एक कंडीशन ट्रू होने से काम नहीं चलेगा, एंड ऑपरेटर के बाद वाली जो कंडीशन है ये भी ट्रू होनी पड़ेगी तभी ये लूप चलेगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा है टेम्प जो है वो लेस देन हो किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स से। जे का मतलब क्या है, जे की वैल्यू कितनी है, जे की वैल्यू है जीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो। और टेम्प के पास में कौन से इंडेक्स की वैल्यू है, टेम्प के पास में जो वैल्यू है वो फर्स्ट इंडेक्स की है, तो मतलब फर्स्ट इंडेक्स की जो वैल्यू है वो लेस देन हो जीरो इंडेक्स की वैल्यू से, तभी ये लूप चलेगा। तो देखिए यहाँ पे लिस्ट वन में जो फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू है वो लेस देन है जीरो इंडेक्स की वैल्यू से, ये चीज़ यहाँ पे बोली है। इस केस में जो हमारी कंडीशन है ट्रू हो रही है, जे की वैल्यू जो है ग्रेटर देन और इक्वल जीरो है, मतलब ग्रेटर देन तो नहीं है लेकिन इक्वल जीरो है, तो ये कंडीशन भी ट्रू हो गई। और टेम्प की वैल्यू जो है वो लेस देन है जीरो इंडेक्स से, मतलब फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू लेस देन है जीरो इंडेक्स से, तो ये कंडीशन भी ट्रू हो गई। जब ये दोनों कंडीशन ट्रू हो गई हैं तो ये लूप हमारा ये चलेगा और इसके अंदर का जो कोड है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब कोड में मैंने यहाँ पे क्या बोला है, देखिए यहाँ पे मैंने बोला है list one J plus one, मतलब क्या है लिस्ट वन का जे इंडेक्स है उसमें प्लस कर दो वन, तो जे इंडेक्स का मतलब है यहाँ पे है जीरो, जीरो में प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा वन। तो क्या मतलब हुआ लिस्ट वन का फर्स्ट इंडेक्स, इसका मतलब यह हो गया कि लिस्ट वन का फर्स्ट इंडेक्स। तो लिस्ट वन के फर्स्ट इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू डाल दो, लिस्ट वन के फर्स्ट इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो लिस्ट वन के जे इंडेक्स की। जे की वैल्यू है जीरो, तो इसका मतलब सीधे सीधे ये हो गया जीरो इंडेक्स की वैल्यू को प्लेस कर दो फर्स्ट इंडेक्स पे। मतलब क्या है, जो जीरो इंडेक्स पे वैल्यू थी, यहाँ पे जो वैल्यू थी उसको प्लेस कर दो फर्स्ट इंडेक्स पे, इस वाले इंडेक्स पे डाल दो जब ये कंडीशन ट्रू होती है उस केस में। तो ये जो 15 है वो चला जाएगा फर्स्ट इंडेक्स पे। जब ये फर्स्ट इंडेक्स पे चला जाएगा तो जो 4 है वो हो जाएगा हमारा जीरो इंडेक्स। अब देखिए यहाँ पे जे की वैल्यू को मैंने कर दिया है माइनस वन, मतलब क्या है, जे की वैल्यू थी जीरो और जीरो में से माइनस कर दिया वन, तो जे की वैल्यू जो है वो पहुंच जाएगी नेगेटिव में, मतलब माइनस वन हो जाएगी वैल्यू जे की। जब माइनस वन हो जाएगी तो ये लूप जो है आपका दोबारा से नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पे बोला है आपका या तो ग्रेटर देन हो जीरो से या फिर जीरो के इक्वल हो, लेकिन यहाँ पे हमने माइनस कर दिया तो ये पहुंच गई है वैल्यू जीरो से कम, तो यहाँ पे ये लूप आपका एंड हो जाएगा, ये वाला जो लूप है एंड हो जाएगा। अब आपका दोबारा से ये वाला लूप चलेगा। अब ये जो लूप है वो सेकंड टाइम चलेगा। तो सेकंड टाइम चलने पे यहाँ पे देखिए, मैं पहले बता देता हूँ आपको, जब फर्स्ट टाइम ये हमारा लूप चला था तो यहाँ पे लिस्ट की वैल्यू क्या हो चुकी है वो यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, जिससे कि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे कर देता हूँ मेंशन, हमारी वैल्यू हो गई थी फर्स्ट टाइम पे लूप चलने के बाद में फोर हमारा स्टार्टिंग में आ गया था एंड इसके बाद में यहाँ पे फिफ्टीन आ गया था, इसके बाद में ट्वेल्व है, देन हमारा ट्वेंटी है, फिर यहाँ पे थ्री है, फिर फिफ्टी है एंड फिर है टू। इस तरीके से हमारी लिस्ट बन चुकी थी फर्स्ट टाइम लूप के चलने पे। अब बात करते हैं सेकंड टाइम जब ये लूप चलेगा तो यहाँ पे देखिए जो आई वेरिएबल है इसकी वैल्यू जो है वो हो जाएगी टू, क्योंकि यहाँ पे देखिए वन से स्टार्टिंग थी तो फर्स्ट टाइम वन गया था और यहाँ पे देखिए रेंज में यहाँ पे हमने दे रखा है सेवन, एन की वैल्यू सेवन है, ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर आई की जो वैल्यू है वो टू हो जाएगी। जब टू होगी आई की वैल्यू तो यहाँ पे देखिए लिस्ट वन में जो इंडेक्स दे रखा है आई, तो यहाँ पे भी टू आ जाएगा। अब टू का मतलब है इंडेक्स कौन सा, ये वाला इंडेक्स। देखिए यहाँ पे जीरो है, वन है एंड टू है, तो टू का मतलब है ये वाला इंडेक्स। अब ये इंडेक्स जो है हमारा कहाँ चला जाएगा, टेम्प में, तो टेम्प की जो वैल्यू है वो हो जाएगी ट्वेल्व। टी इक्वल मैं यहाँ पे ट्वेल्व मेंशन इस तरीके से कर दे रहा हूँ। तो टेम्प की जो वैल्यू है वो ट्वेल्व आ चुकी है। इसके बाद में यहाँ पे जो जे वेरिएबल है इसकी वैल्यू हो जाएगी वन। वन क्यों होगी, देखिए यहाँ पर आई माइनस वन दे रखा है, तो आई की वैल्यू है टू, टू में से माइनस वन करा तो यहाँ पर हो जाएगा वन, तो जे की जो वैल्यू है वो हो जाएगी वन। अब यहाँ पे वाइल लूप में कंडीशन चेक होगी कि ये लूप चलेगा या नहीं चलेगा। तो कंडीशन में देखिए यहाँ पे दे रखा है जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो, तो यहाँ पे देखिए जे जो है ग्रेटर देन जीरो है तो कंडीशन ट्रू हो रही है, मतलब ये वाला जो पार्ट है ट्रू हो रहा है। अब यहाँ पे एंड ऑपरेटर है तो इसके बाद वाला पार्ट भी आपका ट्रू होना चाहिए, तभी ये लूप चलेगा। तो यहाँ पे चेक करते हैं temp less than list one J, मतलब लिस्ट वन के जे इंडेक्स से टेम्प जो है लेस देन होना चाहिए तभी ये लूप चलेगा। तो टेम्प के पास में क्या है ट्वेल्व, ट्वेल्व है, यहाँ पे देखिए मेंशन कर देता हूँ ट्वेल्व है।
और लिस्ट वन के जे इंडेक्स पे क्या है, जे इंडेक्स का मतलब है वन, तो वन इंडेक्स पे वैल्यू क्या है, वन इंडेक्स पे है फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कंडीशन हमारी ट्रू हो रही है, क्योंकि देखिए जो ट्वेल्व है वो लेस देन है किससे, फिफ्टीन से। वन इंडेक्स पे है फिफ्टीन और टू इंडेक्स पे है ट्वेल्व, तो ये लेस देन है, तो कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो गई है। ये वाला पार्ट भी ट्रू हो गया और ये वाला पार्ट भी ट्रू हो गया, तो इसीलिए ये लूप चलेगा और इसके अंदर का जो कोड है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो कोड के एग्जीक्यूट होने पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे मैंने दे रखा है जे प्लस वन, तो जे प्लस वन का मतलब है जे में प्लस कर दो वन, तो मतलब क्या है वन प्लस वन टू, मतलब क्या है यहाँ पे टू हो जाएगा। और यहाँ पे जे, तो जे का मतलब है वन, क्योंकि जे की वैल्यू वन है, तो मतलब फर्स्ट इंडेक्स की जो वैल्यू है वो सेकंड इंडेक्स पे चली जाए। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो फिफ्टीन है वो आ जाएगा यहाँ पे ट्वेल्व की पोजीशन पे, और ट्वेल्व जो है वो शिफ्ट हो जाएगा कहाँ पे, ये हो जाएगा फर्स्ट पोजीशन पे शिफ्ट, यहाँ पे आ जाएगा हमारा ट्वेल्व। तो इस तरीके से जो न्यू लिस्ट बनेगी वो मेंशन कर देता हूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारी लिस्ट जो है वो इस तरीके से बनेगी, मैं मेंशन कर देता हूँ आपको four comma twelve comma fifteen comma twenty comma three comma fifty comma two. तो इस तरीके से हमारी ये लिस्ट बन जाएगी इस लूप के एक बार चलने पे। अब यहाँ पे जे की वैल्यू जो है माइनस वन हो चुकी है, तो माइनस वन का मतलब है जब जे की वैल्यू वन थी तो इसमें से माइनस वन कर दिया तो हो गई जे की वैल्यू जीरो। अब जीरो हो गई है तो यहाँ पे देखिए चेक करते हैं, कंडीशन यहाँ पे अभी भी हमारी ट्रू हो सकती है, दोबारा से ये लूप आपका चल सकता है, जो वाइल लूप है वो दोबारा से चल सकता है, क्योंकि यहाँ पे हमने कंडीशन दे रखी है ये लूप आपका तब तक चलता रहे जब तक कि जे की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन रहे जीरो या फिर इक्वल हो जीरो। तो यहाँ पे देखिए जो वैल्यू है जे की वो इक्वल जीरो है। अब बात करते हैं सेकंड वाले पार्ट की कि यहाँ पे जो वैल्यू है टेम्प की वो लेस देन होनी चाहिए जे के इंडेक्स से। तो जे के इंडेक्स पे चेक करते हैं, जे के इंडेक्स पे क्या है, यहाँ पे आ गया है जीरो, तो जीरो इंडेक्स पे जो वैल्यू है आप देखिए यहाँ पे फोर है और यहाँ पे देखिए ट्वेल्व है, तो ये लेस देन नहीं है, तो इसीलिए ये लूप नहीं चलेगा, ये लूप आपका यहीं पे एंड हो जाएगा। तो अभी भी आपका आउटपुट यही रहेगा, मतलब जो लिस्ट है वो अभी भी हमारी यही रहेगी, ये लूप आपका सेकंड टाइम नहीं चला है, जो वाइल लूप है वो नहीं चला है। तो अब जो है ये फॉर लूप जो है थर्ड टाइम चलेगा। देखिए यहाँ पे मैं इसको चला के दिखा देता हूँ, पहले यहाँ पे आप लोग नोट कर लीजिए चाहें तो इसको। अभी हमारी जब सेकंड टाइम लूप चल गया है फॉर लूप, तो ये जो हमारी लिस्ट बन चुकी है, इसको चाहे तो नोट कर लीजिए जिससे कि आपको समझ में आ सके मैं किस तरीके से इसको सॉल्व कर रहा हूँ, वरना फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो अब देखिए जो लूप हमारा वो थर्ड टाइम चलेगा। पहले मैं यहाँ पर लिस्ट मेंशन कर दूँ जिससे कि कन्फ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पे जो लिस्ट थी हमारी वो बन चुकी थी, यहाँ पे आ चुका था four comma twelve comma fifteen comma twenty comma three comma fifty comma two. ये जो हमारी लिस्ट आ चुकी है सेकंड टाइम लूप के चलने पे, एक तरीके से कह सकते हैं यहाँ तक जो हमारी लिस्ट शॉर्ट हो चुकी है। अब ये वाला जो पार्ट है वो अनशॉर्टेड बचा है। तो यहाँ पे बात करते हैं किस तरीके से अब शॉर्टिंग होगी थर्ड टाइम लूप के चलने पे। थर्ड टाइम जब लूप चलेगा तो यहाँ पे जो है हमारी आई की वैल्यू हो जाएगी थ्री, यहाँ पे आई की वैल्यू जो है वो थ्री हो जाएगी।
एंड जब आई की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो यहाँ पे भी थ्री आ जाएगा। तो थ्री का मतलब है थर्ड इंडेक्स। थर्ड इंडेक्स कौन सा है, देखिए zero one two three. Three का मतलब है ये वाला इंडेक्स, ये हुआ हमारा थर्ड इंडेक्स। तो ये इंडेक्स किसके पास में जाएगा, टेम्प के पास में। तो टेम्प के पास में जो वैल्यू आएगी वो आएगी इस बार कौन सी, ट्वेंटी। इस बार जो वैल्यू आई है टेम्प के पास वह हो गई ट्वेंटी। अब जे की जो वैल्यू है इस बार वो रहेगी टू। क्यों रहेगी टू, क्योंकि आई माइनस वन मतलब थ्री माइनस वन तो हो जाएगा यहाँ पे टू। तो जे की जो वैल्यू रहेगी वो रहेगी इस बार टू। अब अगेन वाइल लूप में कंडीशन चेक होगी कि ये लूप चलेगा या नहीं चलेगा। तो यहाँ पे जो है देखिए जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो, तो यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो रही है, जे जो है ग्रेटर देन जीरो है। इसके बाद में सेकंड वाला पार्ट चेक होगा। सेकंड वाले पार्ट में क्या चेक होगा, यहाँ पे जो टेम्प वेरिएबल है इसके पास में क्या है ट्वेंटी, मतलब है ट्वेंटी जो है वो लेस देन होना चाहिए किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स से। अब लिस्ट वन का जे इंडेक्स का मतलब है टू इंडेक्स, यहाँ पे टू इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू है चेक कर लेते हैं फिफ्टीन। तो इससे देखिए यहाँ पे लेस देन नहीं है, जो ट्वेंटी है वो लेस देन नहीं है फिफ्टीन से, तो इसीलिए कंडीशन हो रही है फॉल्स। ये लूप जो है वो आपका नहीं चलेगा। जब ये लूप नहीं चलेगा तो ये कोड भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। अब जब ये लूप नहीं चलेगा तो क्या होगा, एल्स वाला जो पार्ट है ये एग्जीक्यूट होगा। और एल्स वाले पार्ट में देखिए मैंने क्या दिया है, यहाँ पे मैंने लिखा है लिस्ट वन जे प्लस वन, मतलब क्या है जे की जो वैल्यू है उसमें प्लस वन कर दो तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री, मतलब थर्ड इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो किसकी, टाइम की। कहाँ से उठाई थी वैल्यू हमने, थर्ड इंडेक्स से उठाई थी, तो थर्ड इंडेक्स पे हम वैल्यू को डाल दे रहे हैं। जब वैल्यू कोई चेंज नहीं हो रहा है तो हम उसी इंडेक्स पे वैल्यू को दोबारा से प्लेस कर दे रहे हैं, जहाँ से वैल्यू हमने उठाई थी वहीं पे हमने वैल्यू दोबारा से डाल दी। इस स्टेटमेंट का मतलब ये है। तो थर्ड टाइम जब लूप चला हमारा तो यही हमारी लिस्ट रही है, इसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ है। अब बात करते हैं फोर टाइम जब लूप चलेगा तो क्या होगा। फोर टाइम जब लूप चलेगा तो उससे पहले मैं यहाँ पे लिस्ट मेंशन कर देता हूँ, जिससे कि हमें प्रॉब्लम ना हो। लिस्ट बार बार हट जाती है, यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ मैं four comma twelve comma fifteen comma twenty comma three comma fifty comma two. Third time loop के चलने पर ये लिस्ट हमारी हो चुकी थी। अब बात करते हैं फोर टाइम जब लूप चलेगा तो क्या होगा। फोर्थ टाइम जब लूप चलेगा तो आई की जो वैल्यू है वो हो जाएगी फोर। यहाँ से जो है आई के लिए वैल्यू पास होगी फोर। अब जब आई की वैल्यू फोर होगी तो यहाँ पे भी फोर आ जाएगा। तो फोर का मतलब है फोर्थ इंडेक्स। तो फोर्थ इंडेक्स कौन सा हुआ, ये जहाँ पे थ्री वैल्यू है, ये हो गया हमारा फोर्थ इंडेक्स। तो थ्री जो वैल्यू है वो चली जाएगी टेम्प वाले वेरिएबल में। यहाँ पे जो है टेम्प में आ जाएगा इस बार थ्री, ठीक है, थ्री वैल्यू आ चुकी है टेम्प में। अब जे की जो वैल्यू है इस बार हो जाएगी थ्री। थ्री क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पे देखिए आई माइनस वन मतलब फोर माइनस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री। तो जे की जो वैल्यू है वो हो जाएगी थ्री। यहाँ पे कर दे रहा हूँ मैं जे इक्वल थ्री, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से जे बना देता हूँ, थोड़ा सा लिखने में प्रॉब्लम हो रही है माउस से, आप लोग समझ जाना, जे इक्वल थ्री लिखा है मैंने।
अब अगेन यहाँ पे वाइल लूप में कंडीशन चेक होगी कि ये लूप चलेगा या नहीं चलेगा। तो j ग्रेटर देन और इक्वल जीरो, तो ये कंडीशन तो ट्रू हो गई है क्योंकि j की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है। अब बात करते हैं इस वाले पार्ट की, तो इस वाले पार्ट में देखिए यहाँ पे टाइम की वैल्यू क्या है, थ्री, ठीक है। तो ये लेस देन होनी चाहिए किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स है। अब जे की वैल्यू क्या है, थ्री, तो थर्ड इंडेक्स पे जो वैल्यू है उससे लेस देन होनी चाहिए। तो थर्ड इंडेक्स पे वैल्यू क्या है, थर्ड इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी, ठीक है। तो ट्वेंटी से लेस देन है तो यहाँ पे कंडीशन दोनों ही ट्रू हो रही है, तो ये लूप जो है हमारा चल जाएगा। जब लूप चलेगा तो यहाँ पे मैंने बोला है जे प्लस वन, मतलब क्या है, जे की जो वैल्यू है उसमें प्लस कर दो वन, तो यहाँ पे हो जाएगा फोर, तो मतलब हुआ यहाँ पे फोर्थ इंडेक्स। अब फोर्थ इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो किसकी, जे इंडेक्स की। जे इंडेक्स का मतलब क्या है, थ्री, तो थर्ड इंडेक्स की वैल्यू जो है वो शिफ्ट कर दो फोर्थ इंडेक्स पे, तो यहाँ पे जो होगा ये इस तरीके से शिफ्ट हो जाएगा। मतलब क्या है, ट्वेंटी जो है वो पहुंच जाएगा कहाँ पे, इस थ्री के प्लेस पे, और जो थ्री है वो आपका आ जाएगा ट्वेंटी के प्लेस पे। यहाँ पे इस तरीके से चेंज हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे क्या होगा, शिफ्ट हो जाएगा। ये ले लेगा फोर्थ इंडेक्स, तो ऑटोमेटिक क्या होगा, थ्री को मिल जाएगा थर्ड इंडेक्स। तो इतना होने के बाद में लिस्ट क्या बनेगी, पहले मैं यहाँ पे लिस्ट मेंशन कर देता हूँ जिससे कि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लिस्ट। लिस्ट बनेगी आपकी four comma twelve comma fifteen comma three comma twenty comma fifty comma two. ये आपकी लिस्ट बन जाएगी इस वाले लूप के वन टाइम चलने पे। अब क्या होगा, यहाँ पे जे की जो वैल्यू है वो हो जाएगी माइनस वन, तो जे की वैल्यू जब माइनस वन हो जाएगी तो जे इक्वल हो जाएगा टू, क्योंकि माइनस वन हो चुका है, जे की वैल्यू थ्री थी तो यहाँ पर हो जाएगी जे की वैल्यू टू। अब जे की वैल्यू टू हो जाएगी तो ये जो वाइल लूप है वो अभी भी आपका चल सकता है, क्योंकि हमने बोला है यहाँ पे ये लूप आपका तब तक चले जब तक कि जे की वैल्यू जो है ग्रेटर देन और इक्वल जीरो रहे। तो ग्रेटर देन है तो ये वाला पार्ट तो आपका ट्रू हो गया। अब बात करते हैं इस पार्ट की, टाइम की वैल्यू जो है लेस देन होनी चाहिए किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स है। तो टाइम की वैल्यू थ्री है और लिस्ट वन के जे इंडेक्स पे क्या है, अब टू इंडेक्स की बात करते हैं, टू इंडेक्स पे क्या है हमारा, यहाँ पे है देखिए फिफ्टीन, टू इंडेक्स पे है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन से लेस देन अभी भी है, तो अभी भी हमारी कंडीशन ट्रू हो रही है, तो ये लूप जो है आपका फिर चल जाएगा। जब फिर चलेगा तो क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा जे प्लस वन, मतलब क्या है टू प्लस वन, तो थ्री हो जाएगा यहाँ पे, इस जगह पे आ जाएगा इस बार, यहाँ पे जो है थ्री आ जाएगा, इसको काट दे रहा हूँ मैं, यहाँ पे आ जाएगा थ्री। अब थ्री आएगा तो मतलब है लिस्ट वन के थर्ड इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू डाल दो, जे इंडेक्स की। जे इंडेक्स का मतलब है टू, मतलब टू इंडेक्स की वैल्यू को डाल दो कौन से इंडेक्स पे, थर्ड इंडेक्स पे। तो यहाँ पे देखिए टू इंडेक्स की वैल्यू जो है वो चली जाएगी थर्ड इंडेक्स पे, यहाँ पे आ जाएगी। जब थर्ड इंडेक्स पे आ जाएगा फिफ्टीन, तो जो थ्री है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, सेकंड इंडेक्स पे पहुंच जाएगा। तो जब फिफ्टीन थर्ड इंडेक्स पे पहुंचेगा तो लिस्ट क्या बनेगी, यहाँ पे लिस्ट मेंशन कर देता हूँ अगेन मैं, जिससे कि हमारा कंफ्यूजन ना रहे। मैं लिस्ट मेंशन कर रहा हूँ अगेन, यहाँ पे, यहाँ पे लिस्ट हो जाएगी हमारी four comma twelve comma three comma fifteen twenty comma fifty comma two. इस तरीके से हमारी लिस्ट बन जाएगी इस लूप के सेकंड टाइम चलने पे। अब देखिए जे की वैल्यू अगेन माइनस होगी यहाँ पे, जब माइनस वन होगी तो जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, जे की जो वैल्यू है वो हो जाएगी इस बार वन। अब जे की वैल्यू वन होगी तो कंडीशन अभी भी ट्रू है। यहाँ पे देखिए जे जो है हमारा ग्रेटर देन और इक्वल जीरो है, तो ये वाला पार्ट अभी भी ट्रू हो रहा है। और यहाँ पे चेक करते हैं टाइम की जो वैल्यू है वो लिस्ट वन के जे इंडेक्स से स्मॉल है या नहीं है। तो यहाँ पे टाइम की वैल्यू थ्री है और यहाँ पे लिस्ट वन के जे इंडेक्स का मतलब क्या है, जे इंडेक्स का मतलब फर्स्ट इंडेक्स। तो फर्स्ट इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है हमारी ट्वेल्व। तो ट्वेल्व देखिए अभी भी यहाँ पे थ्री से बड़ी है, तो यहाँ पे क्या होगा, अगेन कंडीशन ट्रू हो जाएगी और ये लूप आपका एक बार फिर चल जाएगा। जब फिर चलेगा तो यहाँ पे क्या होगा, J plus one, J plus one का मतलब है जे की वैल्यू क्या है, वन हो चुकी है, तो वन में प्लस वन करा तो यहाँ पे हो गया टू। तो सेकंड इंडेक्स पे वैल्यू डालो किसकी, लिस्ट वन के जे इंडेक्स की, मतलब फर्स्ट इंडेक्स की। जो फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू है वो कहाँ डाल दो, वो डाल दो सेकंड इंडेक्स पे। तो मतलब क्या हुआ, जो ट्वेल्व है वो चला जाएगा यहाँ पे सेकंड इंडेक्स पे। जब ट्वेल्व सेकंड इंडेक्स पे चला जाएगा तो थ्री को क्या मिल जाएगा, थ्री को मिल जाएगा फर्स्ट इंडेक्स। अब जो है आपकी लिस्ट क्या बनेगी, यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ अगेन लिस्ट, लिस्ट क्या बनेगी देखिए यहाँ पे लिखता हूँ मैं, यहाँ जो है लिस्ट बन जाएगी हमारी four comma three comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty comma two. इस तरीके से जो है लिस्ट हो जाएगी। अब बात करते हैं फिर से यहाँ पे जे की वैल्यू जो है माइनस होगी, यहाँ पे देखिए फिर माइनस हो रही है वैल्यू, तो जे की वैल्यू माइनस होगी तो इस टाइम जो है जे की वैल्यू हो जाएगी आपकी जीरो। जब जीरो होगी तो यहाँ पे देखिए कंडीशन फिर ट्रू हो रही है। वाइल लूप में चेक कीजिए कंडीशन फिर ट्रू हो रही है क्योंकि जे की जो वैल्यू है ग्रेटर देन तो नहीं है लेकिन इक्वल जीरो है, तो ये वाला पार्ट अभी भी ट्रू हो रहा है। अब टाइम की वैल्यू को फिर चेक करेंगे लिस्ट वन के जे इंडेक्स से, जे का मतलब है जीरो इंडेक्स से, ठीक है। तो जीरो इंडेक्स पे क्या है, देखिए जीरो इंडेक्स पे है फोर, तो यहाँ पे देखिए टाइम की जो वैल्यू है थ्री, ये अभी भी आपकी लेस देन है किससे, इस जीरोथ इंडेक्स की वैल्यू से जो कि है फोर, इससे लेस देन है। तो कंडीशन फिर से ट्रू हो गई और फिर आपका ये लूप चल जाएगा। जब लूप चलेगा तो यहाँ पे देखिए जे प्लस वन मतलब जीरो प्लस वन मतलब फर्स्ट इंडेक्स, तो फर्स्ट इंडेक्स में कौन सी वैल्यू डाल दो, लिस्ट वन के जे इंडेक्स की, जे का मतलब क्या है जीरो, तो जीरो इंडेक्स की वैल्यू डाल दो फर्स्ट इंडेक्स पे, तो जीरो इंडेक्स की जो वैल्यू है हमारी फोर वो चली जाएगी फर्स्ट इंडेक्स पे, यहाँ पे चली जाएगी। तो जब ये वैल्यू यहाँ पे जाएगी तो थ्री जो है वो आ जाएगा आपका फर्स्ट इंडेक्स पे। तो यहाँ पे जो हमारी लिस्ट क्या बनेगी फाइनली, देखिए इसको मैं अगेन लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ मैं three comma four comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty comma two. तो इस तरीके से जो हमारी लिस्ट हो जाएगी। अब देखिए अगेन जे की वैल्यू माइनस वन होगी, तो जे की वैल्यू माइनस वन होगी तो क्या होगा, जे की वैल्यू हो चुकी है जीरो और जीरो में से माइनस वन होगा तो क्या हो जाएगी, जे की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन।
अब जे इक्वल जो है वो आपका माइनस वन हो जाएगा। जब माइनस वन होगा तो यहाँ पे जो है कंडीशन हो जाएगी फॉल्स। देखिए यहाँ पे है कंडीशन फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो, तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो रही है, तो इसीलिए जो लूप है आपका ये वाला एंड हो जाएगा। अब ये लूप आपका एंड हो जाएगा और ये वाला लूप जो है वो आपका फिफ्थ टाइम चलेगा, मतलब अगेन ये वाला लूप एग्जीक्यूट होगा फिफ्थ टाइम, क्योंकि यहाँ पे जो है हमारी लिस्ट देखिए कहाँ तक शॉर्ट हो चुकी है, यहाँ तक शॉर्ट हो चुकी है, अभी भी लास्ट टू एलिमेंट जो है वो शॉर्ट नहीं हुए हैं, तो उनको शॉर्ट करने के लिए अगेन हमारा लूप चलेगा। तो जब ये लूप आपका फिफ्थ टाइम चलेगा, मतलब ये लूप जब हमारा फिफ्थ टाइम चलेगा, पहले यहाँ पे लिस्ट मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे लिस्ट जो है हमारी फोर्थ टाइम लूप के चलने पे क्या थी, यहाँ पे लिस्ट आ गई है हमारी three comma four comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty comma two, ये जो है हमारी लिस्ट आ चुकी है। तो जब ये लूप आपका फिफ्थ टाइम चलेगा तो आई की जो वैल्यू है वो हो जाएगी फाइव, आई इक्वल हो जाएगा फाइव, ठीक है। आई की वैल्यू जब फाइव हो जाएगी तो यहाँ पे भी फाइव आ जाएगा। अब फाइव यहाँ पे आने का मतलब है फिफ्थ इंडेक्स, तो फिफ्थ इंडेक्स कौन सा है, ये रहा हमारा फिफ्थ इंडेक्स जहाँ पे कि फिफ्टी है, ये हमारा है फिफ्थ इंडेक्स, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से मैंने फाइव लिख दिया है। देखिए यहाँ पे चेक कर सकते हैं zero one two three four five, तो फाइव इंडेक्स ये है, तो फिफ्टी जो है वो चला जाएगा टाइम के पास में, तो टाइम की जो वैल्यू है वो इस बार रहेगी फिफ्टी। यहाँ पे कर दिया मैंने टी इक्वल फिफ्टी, इसका मतलब है टाइम की वैल्यू जो है वो फिफ्टी इस बार हो जाएगी। अब जो जे वेरिएबल है इसकी वैल्यू होगी फोर, क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पे आई माइनस वन है, तो फाइव में से माइनस हुआ वन तो हो जाएगी फोर, तो यहाँ पे हो जाएगा जे इक्वल फोर। अब अगेन यहाँ पे वाइल लूप में कंडीशन चेक होगी कि ये लूप चलेगा या नहीं चलेगा। तो यहाँ पे देखिए जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो मतलब कंडीशन ट्रू हो रही है, यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो है फोर, तो कंडीशन ट्रू हो गई। अब बात करते हैं एंड वाले पार्ट की, तो एंड वाले पार्ट में देखिए क्या है, टाइम की जो वैल्यू है लेस देन हो किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स है, तो टाइम की जो वैल्यू है वो है हमारी फिफ्टी। यहाँ पे चेक कर लेते हैं, फिफ्टी है वैल्यू, और लिस्ट वन के जे इंडेक्स मतलब फोर इंडेक्स पे क्या है, फोर इंडेक्स को चेक कर लेते हैं, फोर इंडेक्स पे है ट्वेंटी। तो यहाँ पे देखिए कंडीशन हो गई है फॉल्स, क्योंकि ये जो फिफ्टी वैल्यू है वो लेस देन नहीं है ट्वेंटी से, तो इसीलिए ये लूप नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पे एंड ऑपरेटर लगा हुआ है, तो दोनों ही कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, ये वाली और ये वाली, एंड के पहले वाली और एंड के बाद वाली दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तभी ये लूप चलेगा, अदरवाइज नहीं चलेगा, तो इसीलिए लूप नहीं चलेगा। अब जब ये लूप नहीं चलेगा तो क्या होगा, एल्स पार्ट एग्जीक्यूट होगा, और एल्स पार्ट में क्या बोला है यहाँ पे, जे प्लस वन में क्या डाल दो, टाइम की वैल्यू। जे प्लस वन का मतलब हुआ फोर प्लस वन मतलब फाइव इंडेक्स पे डाल दो टाइम की वैल्यू, जहाँ से उठाई थी वहीं पे दोबारा से प्लेस कर दो, कोई भी चेंज करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो जैसी लिस्ट थी हमारी वैसी ही यहाँ पे रहेगी। अब देखिए जो लूप है हमारा वो अगेन चलेगा, तो नेक्स्ट टाइम जब ये लूप चलेगा मतलब सिक्स टाइम जब ये लूप चलेगा तो यहाँ पे जो है आई को मिलेगी वैल्यू सिक्स, मतलब हो जाएगा I equal six. क्यों मिलेगी सिक्स? क्योंकि यहाँ पे देखिए अपर लिमिट जो है वो सेवन है, तो इसीलिए वन टाइम ये लूप अभी आपका और चलेगा। तो इस बार जो है आई की वैल्यू हो गई है सिक्स। अब जब आई की वैल्यू सिक्स हो गई है तो यहाँ पे भी हमारा सिक्स आ जाएगा। तो सिक्स का मतलब है सिक्स इंडेक्स। सिक्स इंडेक्स कौन सा हुआ? ये वाला जो टू है हमारा, ये सिक्स इंडेक्स पे है। तो यहाँ पे टाइम के पास में चला जाएगा, जो टाइम है हमारा उसके पास में चला जाएगा यहाँ पे टू। अब जो जे वेरिएबल है इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव। क्यों होगी फाइव? आई माइनस वन मतलब सिक्स माइनस वन, तो यहाँ पे जे इक्वल हो जाएगा फाइव। ठीक है, जे की वैल्यू हो जाएगी फाइव। अब अगेन वाइल लूप में कंडीशन चेक होगी, जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो, मतलब कंडीशन ट्रू हो रही है क्योंकि जे की वैल्यू जो है ग्रेटर देन जीरो है। अब चेक करते हैं एंड वाले पार्ट को। यहाँ पे जो टाइम की वैल्यू है वो लेस देन हो किससे, लिस्ट वन के जे इंडेक्स से। तो टाइम की वैल्यू क्या है, टू। अब बात करते हैं लिस्ट वन के जे इंडेक्स, तो जे का मतलब है फाइव, मतलब फाइव इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है हमारी फिफ्टी। तो यहाँ पे देखिए लेस देन है, तो कंडीशन हो गई है ट्रू। अब ये आपका लूप चल जाएगा। जब लूप चलेगा तो यहाँ पे बोला है जे प्लस वन, मतलब जे प्लस वन का मतलब क्या हुआ, सिक्स। तो सिक्स इंडेक्स पे जो है वैल्यू किसकी प्लेस कर दो, वैल्यू प्लेस कर दो जे, मतलब फाइव इंडेक्स पे जो वैल्यू है उसको प्लेस कर दो। तो क्या होगा यहाँ पे जो टू है वहां पे चला जाएगा फिफ्टी। तो इस तरीके से जो टू है वो आ जाएगा फिफ्थ इंडेक्स पे। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ लिस्ट किस तरीके से बनेगी। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पहले, यहाँ पे जो है लिस्ट बन जाएगी आपकी three comma four comma twelve comma fifteen comma twenty comma two comma fifty. इस तरीके से हमारी जो है लिस्ट बन जाएगी। अब देखिए जे की जो वैल्यू है वो माइनस वन हो जाएगी। जब माइनस वन होगी जे की वैल्यू तो इस बार जे की वैल्यू हो जाएगी फोर, क्योंकि यहाँ पे फाइव थी तो अब वैल्यू हो जाएगी फोर। जब फोर हो जाएगी तो कंडीशन देखिए यहाँ पे आपकी ट्रू है, क्योंकि हमने बोला है जब तक जे की वैल्यू क्या रहे, ग्रेटर देन और इक्वल जीरो रहे, तब तक ये लूप चल सकता है। अब बात करते हैं इस वाले पार्ट से, क्योंकि खाली इस वाले पार्ट से भी काम नहीं चलेगा। तो इस पार्ट को चेक करते हैं, यहाँ पे है हमारा टाइम की वैल्यू टू, तो लेस देन होनी चाहिए लिस्ट वन के जे इंडेक्स से। अब जे इंडेक्स क्या हो गया है, जे इंडेक्स हो गया है फोर, तो फोर इंडेक्स का मतलब है यहाँ पे हमारा ये, तो ये इंडेक्स भी देखिए बड़ा है इस वाले से, मतलब टाइम की वैल्यू जो है वो लेस देन है फोर इंडेक्स से। तो इस बार भी ये लूप अगेन चल जाएगा। अगेन चलेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर प्लस वन मतलब फाइव इंडेक्स, तो फाइव इंडेक्स पे क्या वैल्यू डाल दो, जे इंडेक्स की, मतलब क्या है फोर इंडेक्स की वैल्यू को डाल दो फाइव इंडेक्स पे। तो क्या होगा यहाँ पे ये वैल्यू चली जाएगी इधर, फोर इंडेक्स वाली जो है वो चली जाएगी फाइव इंडेक्स पे। तो अब जो है हमारी लिस्ट क्या बनेगी, देखिए दोबारा से मेंशन करता हूँ यहाँ पे three comma four comma twelve comma fifteen comma two comma twenty comma fifty.
इस तरीके से जो हमारी लिस्ट बन जाएगी। अब अगेन जे की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी, तो जे की वैल्यू माइनस वन होगी तो क्या हो जाएगी, यहाँ पे जे की वैल्यू हो जाएगी थ्री। जब जे की वैल्यू थ्री होगी तो फिर आपका लूप चल सकता है, यहाँ पे फिर कंडीशन चेक होगी, यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो रही है, जे ग्रेटर देन और इक्वल जीरो है। यहाँ पे इसके बाद में टेम्प वाला पार्ट चेक होगा, यहाँ पे क्या है टू है, और यहाँ पे चेक करेंगे लिस्ट वन के जे इंडेक्स को। जे इंडेक्स का मतलब है इस बार थर्ड इंडेक्स, तो थर्ड इंडेक्स को चेक करेंगे तो, तो थर्ड इंडेक्स की वैल्यू जो है वो आपकी बड़ी है, तो यहाँ पे इसलिए कंडीशन ट्रू हो जाएगी। टाइम की जो वैल्यू है वो लेस देन है थर्ड इंडेक्स से, मतलब कि यहाँ पे 15 से लेस देन है, यहाँ पर रहेगा 15, ठीक है। तो इससे लेस देन रहेगी तो आपका ये लूप जो है वो अगेन चल जाएगा। जब अगेन चलेगा तो क्या होगा, यहाँ पे जे प्लस वन मतलब क्या है थ्री प्लस वन फोर, तो फोर इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू डाल दो, यहाँ पे आएगा जे, जे का मतलब है थ्री, तो थ्री इंडेक्स की वैल्यू डाल दो फोर इंडेक्स पे, तो क्या होगा जो ये वैल्यू है फिफ्टीन वो चली जाएगी यहाँ पे, और टू को जो है वो मिल जाएगा थर्ड इंडेक्स। तो अब लिस्ट क्या बनेगी, देखिए यहाँ पे अगेन मेंशन करता हूँ मैं, यहाँ पे लिख देता हूँ three comma four comma twelve comma two comma fifteen comma twenty comma fifty. अब देखिए अगेन यहाँ पे जे की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। जब जे की वैल्यू माइनस वन होगी तो इस बार जे की वैल्यू हो जाएगी क्या, इस बार हो जाएगी टू। जब टू होगी तो कंडीशन अगेन यहाँ पे ट्रू हो रही है। अब अगेन यहाँ पे टाइम को चेक करेंगे लिस्ट वन के जे इंडेक्स से, तो टाइम की वैल्यू टू है, लिस्ट वन के जे इंडेक्स पे वैल्यू क्या है, लिस्ट वन के जे इंडेक्स का मतलब है टू इंडेक्स, तो टू इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है ट्वेल्व। तो अभी भी देखिए यहाँ पे लेस देन है, तो क्या होगा लूप आपका अगेन चलेगा। तो यहाँ पे होगा जे प्लस वन मतलब टू प्लस वन थ्री, तो थर्ड इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो, यहाँ पे मतलब है टू इंडेक्स की, तो टू इंडेक्स की जो वैल्यू है वो चली जाएगी थर्ड इंडेक्स पे, ये जो वैल्यू है वो शिफ्ट हो जाएगी यहाँ पे, और टू जो वैल्यू है उसको मिल जाएगा सेकंड इंडेक्स। तो इस बार लिस्ट क्या बनेगी, देखिए यहाँ पे अगेन मेंशन करता हूँ three comma four comma two comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty, इस तरीके से जो है लिस्ट बन जाएगी। अब अगेन यहाँ पे जे की वैल्यू माइनस वन हो रही है, तो इस बार जो है जे की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन होने के बाद में वन। जब वन होगी तो कंडीशन यहाँ पे अभी भी ट्रू है। अब जब ये वाली कंडीशन ट्रू हो रही है तो यहाँ पे फिर टाइम की वैल्यू चेक होगी, तो टाइम की वैल्यू चेक होगी लिस्ट वन के जे इंडेक्स से। जे इंडेक्स का मतलब है फर्स्ट इंडेक्स, तो फर्स्ट इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है फोर। अब देखिए यहाँ पे फोर अभी भी ग्रेटर देन है किससे, टू से, तो यहाँ पे क्या हुआ टाइम की वैल्यू लेस देन है फोर वैल्यू से, तो अभी भी आपका लूप चल जाएगा। अब जब लूप चलेगा तो क्या होगा, जे प्लस वन मतलब क्या हुआ वन प्लस वन, मतलब सेकंड इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो फर्स्ट इंडेक्स की, जे की वैल्यू वन, तो फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू को डाल दो किस पे, सेकंड इंडेक्स पे, तो यहाँ पे जो है आपकी ये वैल्यू चली जाएगी इधर और टू को मिल जाएगा फर्स्ट इंडेक्स। अब जो है आपकी लिस्ट बनेगी इस तरीके से, मैं मेंशन करता हूँ यहाँ पे three comma two comma four comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty.
इस तरीके से जो हमारी लिस्ट बन जाएगी। अब यहाँ पे अगेन आपकी जे की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। जब माइनस वन होगी तो यहाँ पे हो जाएगी जे की वैल्यू जे इक्वल ज़ीरो। अब वैल्यू हो चुकी है जे की ज़ीरो। अब ज़ीरो हो चुकी है तो यहाँ पे अगेन कंडीशन देखेंगे तो कंडीशन अभी भी ट्रू हो रही है, ग्रेटर देन तो नहीं है लेकिन इक्वल ज़ीरो है, तो कंडीशन ये वाली ट्रू हो रही है। अब अगेन चेक करेंगे टेम्प की जो वैल्यू है वो आपकी लेस देन लिस्ट वन के जे इंडेक्स से है या नहीं है। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट वन का जे इंडेक्स का मतलब है ज़ीरो, तो ज़ीरो इंडेक्स पे क्या है थ्री। तो देखिए अभी भी टेम्प की वैल्यू जो है लेस देन है जीरो इंडेक्स की वैल्यू से, यहाँ पे थ्री है तो थ्री से लेस देन है, तो कंडीशन अगेन ट्रू हो रही है, तो अगेन जो है ये लूप आपका चल जाएगा। अब जब अगेन चलेगा तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा जे प्लस वन, मतलब जीरो प्लस वन का मतलब है फर्स्ट इंडेक्स, तो फर्स्ट इंडेक्स पे वैल्यू डाल दो किसकी, जीरो इंडेक्स की, क्योंकि जे की वैल्यू जीरो है तो जीरो इंडेक्स की वैल्यू चली जाएगी फर्स्ट इंडेक्स पे। तो क्या होगा, जो थ्री है वो आ जाएगा आपका यहाँ पे, तो जो वन है उसको मिल जाएगा जीरो इंडेक्स। अब जो है आपकी फाइनल लिस्ट क्या बनेगी, देखिए मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा two comma three comma four comma twelve comma fifteen comma twenty comma fifty. इस तरीके से हमारी फाइनल लिस्ट बन जाएगी। अब अगेन जो है जे की वैल्यू होगी माइनस वन, जब माइनस वन होगी जीरो में से तो यहाँ पे जे की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी माइनस वन। इस तरीके से जे इक्वल माइनस वन हो जाएगी वैल्यू। जब माइनस वन होगी तो यहाँ पे देखिए कंडीशन चेक होगी तो कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, तो ये लूप जो है वो आपका यहीं पे एग्जिट हो जाएगा, ये वाला लूप आपका यहीं पे एग्जिट हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फॉर लूप में जाएंगे तो फॉर लूप में देखिए कंडीशन यहाँ पे भी फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी सिक्स टाइम ये चल चुका है, तो यहाँ पे है वैल्यू सेवन, तो ये आपका इसके आगे नहीं चलेगा, तो ये लूप भी आपका यहीं पे एग्जिट हो जाएगा। जैसे ये लूप एग्जिट होगा तो यहाँ पे देखिए मैंने लास्ट में प्रिंट स्टेटमेंट दे दिया है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है लिस्ट आफ्टर सॉर्टिंग, तो ये मैसेज प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद में जो फाइनल लिस्ट है हमारी वो प्रिंट हो जाएगी। फाइनल लिस्ट क्या है, ये ये वाली जो लिस्ट है फाइनली यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी, ये मैसेज आएगा और उसके बाद में ये फाइनल लिस्ट प्रिंट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए जो लिस्ट हमारी वो पूरी सॉर्टिंग ऑर्डर में आ रही है, two three four twelve fifteen twenty fifty, इस तरीके से असेंडिंग ऑर्डर में ये पूरी लिस्ट जो हमारी शॉर्ट हो गई है। तो इस तरीके से जब आप शॉर्ट करते हैं इसी को हम बोलते हैं insertion sort. I hope आप लोगों को ये मेथड समझ में आ रहा होगा। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, बस आपको समझना पड़ेगा किस तरीके से कोड वर्क कर रहा है। तो मैंने आपको पूरा कोड एक्सप्लेन कर दिया है, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पे मैं आपको एक बार आउटपुट भी दिखा देता हूँ किस तरीके से इसका आउटपुट आएगा। देखिए यहाँ पे जो है आउटपुट आपको इस तरीके से मिलेगा, लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग, ये वाला जो मैसेज दिया था हमने यहाँ पे ये आ रहा है, और उसके बाद में लिस्ट वन को प्रिंट करा था तो लिस्ट वन हमारी यहाँ पे प्रिंट हो रही है जो कि अनसॉर्टेड ऑर्डर में थी। इसके बाद में देखिए पूरा प्रोसेस होने के बाद में लास्ट में जो प्रिंट करा था हमने लिस्ट आफ्टर सॉर्टिंग, तो वो यहाँ पे मैसेज आ रहा है, और उसके बाद में जो लिस्ट है हमारी वो प्रिंट हो रही है सॉर्टेड ऑर्डर में। शॉर्ट होने के बाद में ये लिस्ट हमारी आ गई है। तो यही था हमारा insertion sort algorithm. I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस प्रोग्राम को चला कर भी दिखा देता हूँ जिससे कि आपको और क्लियरली समझ में आ पाए।
देखिए यहाँ पे जो कोड था वो पूरा कोड मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब मैं इस कोड को आपको चला के दिखा देता हूँ, जैसे कि आप क्लियरली समझ पाएँ किस तरीके से ये लिस्ट शॉर्ट हो रही है। देख-, देखिए हमारे पास में ये लिस्ट है, इस लिस्ट को हमें शॉर्ट करना है। तो चलिए इस प्रोग्राम को चला के दिखा देता हूँ एक बार। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे इस प्रोग्राम को रन करा है, जो लिस्ट थी हमारी उसको इसने शॉर्ट कर दिया है। आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, शॉर्टिंग से पहले लिस्ट जो थी हमारी ये थी और शॉर्टिंग के बाद में हमारी लिस्ट इस तरीके से आ रही है। तो आई होप स्टूडेंट आप लोगों को Insertion sort और बबल सॉर्ट दोनों ही टेक्निक समझ में आ गई होंगी। अगर आप लोगों को कोई डाउट रहा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो स्टूडेंट इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो है फिनिश हो गया है। इस चैप्टर में आपके इतना ही था, बस दो ही Sorting टेक्निक यहाँ पे दे रखी थी, वो दोनों मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। So student that's it for this video, thanks for watching.